एक गाउ में कथा चल रही थी गाउ की सारी माताईं उस कथा को सुनने के लिए श्रवन करने के लिए जाती थी लेकिन उस गाउ में एक वरत्ध माताजी रहते थे बुडिया माई रहती थी वो कथा सुनने नहीं जाती थी ऐसा नहीं था कि बुडिया माई की कथा में कोई रुची नहीं थी अत्वा भगवान में उनके भाव नहीं था ऐसा नहीं था बस कथा सुनने नहीं जा पाती थी उसके पीछे कारण ये था कि बुडिया माई के घर में बहुत सारी गोमाता ही थी और बुडिया माता को दिन द जालो तो मैं कथा सुनने चली जाओं तो बहु उने हाथ खड़े कर दिये कहा देखो माजी फालतों का मपन से नहीं होंगे हमारे हाथ भर जाते बासने लग जाते अब बहु मना भी करें तो विचारी सांस कहा जाएं उसको तो करना ही था ठीक है गोबर हम उठा लेंगे अब साथवा दिन है समापन का दिन है तो आज तो गाओं की सारी माताएं बुडिया माई के घर पे जाके बेट गई का देख माई आज तो आप चलोगे तो हम जाएंगे कथा सुनने और आप नहीं जाओगे तो आज हम भी कथा नहीं सुनेंगे आज तो हम आपको लेकर के ही जा काम चलो जीवन बर करना ही है गोबर तो उठाना ही है बाद में उठा लेंगे आज थोड़ी कथा सुनके आ जाते हैं का देखो बेहनों में तुम्हारे साथ चलूंगी लेकिन तीन गंटे बेट के कथा सुनू इतना मेरे पास टाइम नहीं है का तीन गंटे नहीं आप तो ती करके खड़ी हो गई का रुको रुको महराज कथा बाद में कर लेना पैने मेरी बात सुनो महराज जी ने विचार कि आज ये खतरनाक बुड़िया कहां से आगे हात में गोबर था और जिनके हातों में गोबर लगा होता है वो लोग कभी साधारान नहीं हो सकते हैं का जी मह तीन गंटे बेट के कथा सुन सकू इतना मेरे पास टाइम नहीं ही और आई हो तो मुझे भी ऐसा तो कुछ बताना पड़ेगा जिससे मेरा कल्यान हो जाएं महराजी ने विचार कि आप इसको क्या बताऊ बहुत देर तक विचार किया और फिर कहा कि देखो माई वरद शरी बुड़ा शरी रहें जड़ा कोई भाव बजना आपसे वोने वाला नहीं तो आप काम करना ब्रग्वान को पाना है तो घर पце जो काम करते हूं उस काम को ब्रग्वान को समर्पित करते हुए करना तो रोज की तरह गबर उठाया एक पात्र में मेरे भाईबन उस गोबर को भरा और उस गोबर को ले गई डालने के लिए जहां जिस स्थान पर गोबर डालते हैं ना उस स्थान पर मेरे बाइबनो वो गई और गोबर डालते हुए कहने ही वाली थी मेरे बाइबनो उसने विचार किया कि में को ठाकुर जी को जो भी काम करना है वो समर्पित करते हुए करना है इसलिए महराजी की वानी याद आ गई और उसने गोबर डालते हुए कहा कि ले ठाकुरिये गोबर थारे मेरे भाइबेनों गोबर डालते हुए वो गोबर ठाकुर जी को समर्पित कर दिया अब रोज का क्रम बन गया रोज मेरे भाइबेनों वो बुडिया माता गोब और उठाती और हर बार उस गोबर को डालते हुए कहती कि ले ठाकुर ये गोबर थारे रोज का क्रम बन गया अब दीरे दीरे मेरे बाइबन अ समय आगे बढ़ा एक दिन जब गुडिया माई गोबर डाल के गई और उसके बाद नारच जी पहुंचे ठाकुर जी के पास तो ठाकुर जी गले गले तक गोबर में भरे बेठे नारच जी ने पूछा क्या बात है ठाकुर जी इतना सारा गोबर काहे लगा करके बेटेओ कोई चर्मरोग हो गया क्या आपको कोई चमडे की बिमारी हो गई का नहीं नारच जी चमडे की बिमारी बिमारी तो कुछ नहीं ह कहा क्या बताओ नारत धर्ती पर एक बुड़िया माई ही और वो माई गोबर डालते हुए कहती है कि ले ठाकुर ये गोबर ठारे और आप तो जानते ही हो नारत जी कि मुझे प्रेम से भाव से कोई कुछ भी समर्पित करे तो मैं उसको स्विकार कर लेता हूँ कहा तो फिर अगर ऐसी ही बात है तो एक काम करो ठाकुर जी जल्दी जाओ क्योंकि एक बार और गोबर लाकर के डाल दिया उस माई ने तो अब तो सीधा मुझे जाएगा गोबर जल्दी पहुचो दोनों बात कर ही रहते इतने में बुडिया माता फिर ले आई गोबर और मेर उस गोबर को अपने हाथ में लेते हुए कहा कि ले माई ये गोबर महारे तो मेरे भाइवनों उस बुडिया माई को ठाकुर जी के दर्शन हो गए अब विचार करना बुडिया माई गोबर पहले भी डाल रही थी पूरी उमर बीच गई गोबर डालते डालते लेकिन अबर डाला और उसको भगवान को समर्पित करते हुए डाला तो ठाकुर जी ने दर्शन दे दिये तो हमें अपना काम नहीं छोड़ना है काम करते जाना है बस कर्म को धर्म के साथ जोड़ लेना है